अगर आप sourav ganguly के फ़ैन हैं, sourav ganguly से प्यार करते हैं और दोस्तों कभी sourav ganguly की बैटिंग कैप्टनसी आपको पसंद थी तो ये वीडियो आपके लिए बहुत बड़ी होने वाली है, बहुत इम्पॉर्टेंट होने वाली है। कोई भी sourav ganguly का फ़ैन ये वीडियो मिस नहीं कर सकता, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे sourav ganguly ने इंडियन टीम में कदम रखा, कैसे उनका सिलेक्शन हुआ और कैसे उनको मौका मिला इंडिया की तरफ से पहला टेस्ट मैच खेलने का। दोस्तों ये कहानी मैं सुनाने वाला हूँ sourav ganguly की autobiography century is not enough से। इस बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप अमेजॉन से इसको खरीद सकते हैं। दोस्तों अल्टीमेट स्पोर्ट्स में आप सभी को Abhishek Sarkar का नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि sourav ganguly की ऑटोबायोग्राफी की सीरीज़ और sourav ganguly की कहानियों की सीरीज़ अब इस चैनल पे चलती रहेगी। दोस्तों मैच था वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल, 1996 का सेमीफाइनल, इंडिया वर्सेस श्रीलंका। उस समय sourav ganguly ने 92 में सिर्फ एक वनडे खेला था, पहले वनडे में 3 रन बनाए थे और उनको टीम से बाहर निकाल दिया था। उसके बाद sourav ganguly ने लंबा इंतज़ार किया इंडियन टीम में आने का, रणजी ट्रॉफी में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया और उनको अब उम्मीद थी कि इंडियन टीम पे आएंगे। और वर्ल्ड कप में उनका सिलेक्शन नहीं हुआ तो पूरा वर्ल्ड कप वो सीएबी के एनुअल मेंबर स्टैंड में बैठ के मैच देखा करते थे ईडन गार्डन्स में। Semifinal match India Sri Lanka, sourav ganguly बैठे थे एनुअल मेंबर स्टैंड में। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पे लोग बैठते हैं, आम लोग बैठते हैं, वहाँ पे sourav ganguly बैठे हुए थे और इंडिया बुरी तरीके से मैच हार रही थी। विनोद कांबली का वो रोना कौन भूल सकता है। और ईडन गार्डन्स में जितने भी सपोर्टर्स थे, इंडियन फैंस थे, उन्होंने आग लगा दिया था, बोतल फेंका था, बहुत ही ज़्यादा कोहराम मचा था इंडिया के हारने के बाद। sourav ganguly अपने ऑटोबायोग्राफी में लिखते हैं कि उनका देशभक्त वाला दिल, देशभक्ति वाला दिल ये चाहता था कि इंडिया वो मैच जीते, पर कहीं ना कहीं दिल में ये भी था कि इंडिया के हारने के बाद अब sourav ganguly के लिए इंडिया की टीम में आने का मौका, दरवाज़ा खुल गया है। वर्ल्ड कप में श्रीलंका से हारने के बाद टीम सिलेक्शन फिर से बैठी, शारजा के लिए सिलेक्शन होना था। sourav ganguly पूरी उम्मीद बनाए बैठे थे कि अब तो sourav ganguly का सिलेक्शन होगा, क्योंकि sourav ganguly रणजी ट्रॉफी में बहुत ही शानदार बैटिंग कर रहे थे। 4 साल का जो लंबा इंतज़ार था sourav ganguly का, वो अब ख़त्म होगा। अब वर्ल्ड कप के बाद शारजा के लिए sourav ganguly को इंडिया की टीम में सिलेक्ट कर लिया जाएगा। sourav ganguly बताते हैं कि जिस दिन सिलेक्शन होना था उस दिन sourav ganguly मैदान से प्रैक्टिस करके अपने मारुति 800 में अपने घर में लौट रहे थे। sourav ganguly बोलते हैं कि उस समय मारुति 800 होना बहुत ही बड़ी बात होती थी और sourav ganguly को उनके दादाजी ने मारुति 800 गिफ्ट किया था जब sourav ganguly ने ग्रेजुएशन पास किया था। तो दोस्तों घर लौटते वक्त sourav ganguly बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि जो सिलेक्शन कमेटी थी वो बैठ चुकी थी मुंबई में और sourav ganguly का सिलेक्शन होना लगभग तय था। उसके बाद दोस्तों sourav ganguly के एक जर्नलिस्ट फ्रेंड आते हैं और आके sourav ganguly को बताते हैं कि इस बार फिर से तूने इंडिया की बस मिस कर दी। sourav ganguly का दिल एकदम से टूट जाता है, बिखर जाता है। sourav ganguly अपने घर में जाते हैं, किसी से भी बात नहीं करते। उनका बहुत मन करता है कि वो अपने पिताजी, माताजी सबको जाके अपना दुख सुनाए, पर वो किसी से बात नहीं करते हैं। वो चुपचाप अपने रूम में चले जाते हैं और रोते हुए अपने बेड में सो जाते हैं। उसके बाद उनका दिल करता है कि फिर वो कभी क्रिकेट नहीं खेलेंगे, वो अगले दिन प्रैक्टिस में भी नहीं जाएंगे। उनका दिल एकदम बिखर जाता है। पर दोस्तों sourav ganguly अपने किताब में लिखते हैं कि एक सच्चे फाइटर का जज्बा, जिगरा, एटीट्यूड तभी दिखता है जब वो मुसीबत में होता है। sourav ganguly ने कहा कि मैंने गलती की कि मैं बहुत दिन उदास रहा, कुछ दिन मैं प्रैक्टिस में भी नहीं गया, पर मैंने अपने आप को संभाला। मैंने अपने आप से कहा कि नहीं, मुझे पॉजिटिव रहना है और मैं फाइट करूंगा, मैं लड़ूंगा, मैं परफॉर्म करूंगा और इंडियन टीम में अपनी जगह ज़रूर बनाऊंगा। उसके बाद दादा ने बहुत मेहनत किया। बंगाल के क्लब क्रिकेट में खेलते हुए दादा ने इतना शानदार परफॉर्मेंस किया कि सिलेक्टर्स गांगुली से अपनी आंख नहीं हटा पाए। शारजा के ट्राई सीरीज़ में भी इंडिया की टीम बुरी तरीके से हार गई और अब सिलेक्शन होना था इंग्लैंड टूर के लिए। इंग्लैंड टूर जहां पे बड़े-बड़े इंडियन खिलाड़ी फ्लॉप होते थे, वहां पे अब जाना था इंडिया को। गांगुली लिखते हैं कि जिस दिन इंग्लैंड टूर के लिए सिलेक्शन होना था उस दिन वो एक मैच खेल रहे थे, बंगाल का क्लब क्रिकेट खेल रहे थे और उनका ये था कि उनको बस इस मैच में परफॉर्म करना ही करना है। सिलेक्शन वो उस टाइम भूल गए थे। उन्होंने उस मैच में इतनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी कि सारे सिलेक्टर्स का ध्यान sourav ganguly पे ऑटोमेटिक चला गया। और दोस्तों शाम होते होते उनके उसी जर्नलिस्ट दोस्त ने sourav ganguly के पास आए और गांगुली को कहा, महाराज यू आर इन. उसके बाद जैसे sourav ganguly के खुशी का ठिकाना नहीं रहा, उनके लिए जैसे सारे सपने पूरे हो गए। वो सबसे पहले अपने घर गए। घर जाते ही उनके माताजी ने कहा कि सबसे पहले भगवान के पास जाओ और उनको thank you बोलो, धन्यवाद बोलो, क्योंकि दोस्तों sourav ganguly कहते हैं कि उनकी फैमिली बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस थी और दोस्तों कुछ भी अच्छा काम होता था सबसे पहले भगवान को धन्यवाद किया जाता था। इसके बाद sourav ganguly ने अरुण लाल को thank you कहा, क्योंकि sourav ganguly बताते हैं कि उस समय उतना मीडिया नहीं होता था, E S P N, Cricinfo, Sportskeeda ये सब भी नहीं होता था कि आपके परफॉर्मेंस को एक आर्टिकल में लिखा जाए।
जैसे कि दोस्तों sourav ganguly बोलते हैं कि उस समय जो कि बड़े खिलाड़ी होते थे, उस स्टेट के बड़े खिलाड़ी होते थे, वही आगे इंडिया में बात फैलाते थे कि मेरे स्टेट का ये खिलाड़ी बहुत ही बेहतरीन है, चाहे वो सचिन हो चाहे वो द्रविड़ हो। सचिन भी सचिन नहीं होते अगर मुंबई के क्रिकेटर्स सचिन की तारीफ़ नहीं करते आगे जाके। तो बंगाल के क्रिकेटर थे अरुण लाल, अरुण लाल ने sourav ganguly की बहुत तारीफ़ की थी पूरे ऑल ओवर इंडिया में, जिससे कि sourav ganguly को लोग जानने लगे थे। उसके बाद sourav ganguly ने शंबरन मुखर्जी को भी thank you बोला, क्योंकि उस समय जो कि ईस्ट जोन के सिलेक्टर थे वो शंबरन मुखोपाध्याय थे, जिनकी वजह से sourav ganguly का सिलेक्शन हुआ। शंबरन मुखोपाध्याय ने बहुत ही लड़ाई लड़ी, चार साल से उन्होंने लड़ाई लड़ी sourav ganguly को टीम में लाने के लिए। शंबरन मुखोपाध्याय ने हर एक सिलेक्शन मीटिंग में पूरी की पूरी सिलेक्शन कमेटी से पैरवी करते थे sourav ganguly की कि ये खिलाड़ी बहुत ही शानदार है, इसको टीम में लेना ही चाहिए, और उनकी ही वजह से sourav ganguly इंडिया टीम में आए। फिर क्या था, फिर sourav ganguly ने इंग्लैंड के लिए फ़्लाइट पकड़ी और बाकी इतिहास बन गया। sourav ganguly ने अपने पहले टेस्ट मैच में खेलते हुए ही शतक जड़ दिया, सेंचुरी मार दी टफ इंग्लैंड बॉलिंग के खिलाफ। उसके बाद से आज का दिन है, sourav ganguly इंडिया के लिए एक लेजेंड है। तो दोस्तों sourav ganguly की इस कहानी से हम क्या सीख सकते हैं? sourav ganguly की ये कहानी हमें बताती है कि आपके ऊपर कितनी भी मुसीबत हो, कितनी भी कठिनाई हो, कितनी भी परेशानी हो, कितनी भी बार आप फेल हुए हो, पर आप लड़ना मत छोड़ो। आप जो अपने अंदर की पॉजिटिविटी है उसको मत छोड़ो, फिर से उठो, फेल होने के बाद फिर से उठो और फिर से अपने सपनों के लिए लड़ना शुरू करो। एक ना एक दिन आपको ज़रूर सक्सेस मिलेगी और जिस दिन आपको मौका मिला उस दिन फाड़ दो। कभी भी उम्मीद हार के मत बैठो कि अब तो मेरे लिए सारे रास्ते बंद हो गए। जिस दिन आपने खुद सोच लिया कि आपके लिए सारे रास्ते बंद हो गए, उस दिन सही में आपके लिए सारे रास्ते बंद हो जाएंगे। इसलिए कभी ये मत सोचो कि मैं हार गया, क्योंकि दोस्तों जो इंसान ट्राई करता है, जो इंसान आगे बढ़ने की कोशिश करता है, वही आगे बढ़ता है। तो दोस्तों sourav ganguly की ऑटोबायोग्राफी से ऐसे ही इंस्पिरेशनल मोटिवेशनल कहानियां मैं आप तक लेके आता रहूंगा। बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद दोस्तों।